हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपको हम घर में ही अपना फेशियल किस तरीके से कर सकते हैं वो भी बिना खर्चे के वो बताएंगे। अपने स्किन को बिल्कुल गोरा बना सकते हैं, किसी भी प्रकार के दाग धब्बे आपकी स्किन के ऊपर ख़त्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा एंड तक देखना, क्योंकि फ्रेंड्स सभी लोग चाहते हैं कि हम सबसे हटके और सुंदर दिखें और हमारा कलर एकदम गोरा चिट्टा साफ हो। तो फ्रेंड्स, ये रेमेडीज एक बार लगा लेंगे तो आपको बार बार नहीं लगाना पड़ेगा, एक बार में आपका जो भी कालापन है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। धूप से भी कालापन आ जाता है, वैसे भी कालापन आ जाता है। स्किन में बहुत ज़्यादा हमारे गंदगी जम जाती है हाथ पैरों के ऊपर, तो बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए। और चेहरे पे आप लगाएंगे तो आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा और बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। जो भी आपकी स्किन थोड़ी लूज है पूरी तरीके से टाइट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले तो कटोरी का यूज़ किया है। कटोरी में हम डालने वाले हैं दूध। दूध हमें कच्चा दूध लेना है और दूध हमारा बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। जब भी आप दूध का इस्तेमाल करें तो दूध ठंडा होना चाहिए। दूध से सबसे पहले तो फ्रेंड्स जो भी हमारे स्किन की गंदगी होती है सबसे पहले वो दूर हो जाती है। यहाँ पे मैंने नींबू लिया है। तो फ्रेंड्स, दो से तीन बूंदे मैंने नींबू की डाल दी है। तो अब इसको हमें क्या करना है, नींबू से हमारा स्किन की जो कैसा भी काला कलर है वो भी साफ़ हो जाता है, क्योंकि जो दूध है वो हमारे स्किन को साफ़ करने में ही मदद करता है, बहुत अच्छा काम करता है। तो मैंने इसमें नींबू का रस ज़्यादा नहीं डाला है, क्योंकि ज़्यादा डालने से थोड़ा बहुत ज़्यादा फट जाता है दूध, तो इसीलिए मैंने कम मात्रा में इसको लिया है, कम मात्रा में डाला है। तो अब हमें क्या करना है, जो मैंने नींबू को इसमें मिला लिया था, तो अब क्या करना है, हाथों पैरों पे इसको लगाना है। हमारे हाथ पैरों पे भी जैसे आपकी सूखी स्किन है, ड्राई स्किन है, तो वो आपकी नमी हमेशा आपके हाथ पैरों में नमी बनी रहेगी। नमी जो बोलते हैं ना, हाथ पैर बिल्कुल सूखे सूखे नहीं दिखेंगे और जो भी आपके हाथ पैरों का कालापन है वो पूरी तरीके से ख़त्म भी हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने, मैं पहले हाथों पे लगाऊंगी, इस तरीके से आपको हाथ पैरों पे और चेहरे पे, गर्दन पे लगाना है दूध को। इससे हमारा जो दूध से कालापन है पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा इससे ग्लो करेगी। और आपको इसको लगाने के बाद में कोई भी मॉइस्चराइज़र या क्रीम, कोई भी लोशन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि ये इतनी दूध में ऐसी, ऐसा वो चिकनाहट भी रहता है, तो हमारे ये चीज़ों की लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। जो भी हम बाद में लोशन लगाते हैं, बॉडी लोशन जो भी लगाते हैं, और इससे हमारे जो हाथ पैर हैं वो बहुत ज़्यादा चमकदार भी बनते हैं, बहुत ज़्यादा ग्लो करते हैं और गोरे भी हो जाते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें हाथों पे अच्छी तरीके से दोनों पे मैंने लगा लिया है। इसी प्रकार से चेहरे पे भी आपको मालिश करनी है। इसी प्रकार से आपको चेहरे पे पीछे जो गर्दन पे कालापन हो जाता है और जो पैर होते हैं, पैरों पे भी इसी तरीके से लगाना है। तो फ्रेंड्स, जो इसका तुरंत ही इसका जो मेल होता है वो हटना स्टार्ट हो जाता है दूध को लगाने के बाद में ही तुरंत ही। तो इसका झटफट तुरंत ही आपको असर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लिए नेचुरल मुल्तानी मिट्टी जो बहुत सारी चीज़ों से बनी हुई होती है। तो ये मार्केट में ईजिली मिल जाती है क्योंकि मुल्तानी मिट्टी तो आप कहीं पे भी ले सकते हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, इससे होता यह है कि जो मैंने अभी दूध का यूज किया है, दूध लगाया, इससे हमारी स्किन साफ़ होती है और जो मैंने मुल्तानी मिट्टी का यूज किया है, इससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट होती है। जो भी आपकी स्किन के ऊपर छोटे-छोटे टोन्स होते हैं पूरी तरीके से ख़त्म हो जाते हैं। जो भी आपके चेहरे पे छाइयाँ पड़ रही हैं और आपके चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ चुकी हैं और चेहरा बहुत ज़्यादा बेदाग जैसे दाग दाग दिखते हैं चेहरे पे, तो इससे आपकी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दूध में ही इसको मिला लिया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा असर और फ़ायदा करने वाली हमारे चेहरे की चीज़ है। तो अब हम थोड़ा सा हाथ पे लगा के और बताएंगे आपको। तो फ्रेंड्स, पहले ये हाथ पैरों पे पूरे बॉडी के ऊपर आपको दूध की मालिश करनी है। दूध और जो मैंने नींबू का रस लिया था, तो यहाँ पे असर आपको दिख रहा होगा कि मैंने अभी दूध ही लगाया, ये तो अभी लगाया भी नहीं है, तो दूध से ही इतना ज़्यादा असर दिखता है कि फ्रेंड्स आपकी पूरी तरीके से जो भी आप उम्र दिखेगी वो बिल्कुल भी आपकी उम्र ज़्यादा नहीं दिखेगी, इतना आपकी स्किन ज़्यादा ग्लो करेगी, इतनी स्किन बच्चे जैसी स्किन हो जाएगी। तो इस तरीके से मुल्तानी मिट्टी को लगाना है आपको, इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है। तो इसको फ्रेंड्स तब तक रखना है तब तक कि मुल्तानी मिट्टी नहीं सूख जाए। तो अब इसको हम धो लेते हैं काफ़ी टाइम के लिए रखने के बाद में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम देख सकते हैं मैंने धो लिया है और रिजल्ट आपका आपके सामने है, देख सकते हैं मेरा हाथ में जो भी गंदगी थी, जो भी मैल था, पूरी तरीके से गायब हो चुका है, बिल्कुल क्लीन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही।